नमस्कार, आप देख रहे हैं next9awaz। मैं हूं आपके साथ सिराज। भारतीय क्रिकेट टीम को इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की घरेलू टेस्ट सीरीज खेलनी है। पहला टेस्ट मुकाबला 25 जनवरी से हैदराबाद में खेला जाएगा, मगर इस सीरीज से ठीक पहले विराट कोहली शुरुआती दो मुकाबलों से बाहर हो गए हैं। हालांकि बीसीसीआई ने अब तक कोहली के रिप्लेसमेंट का ऐलान नहीं किया है, मगर कोहली की जगह लेने के लिए ये पांच स्टार खिलाड़ी दावेदार नजर आ रहे हैं। बताते चलें कि भारतीय क्रिकेट टीम इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की घरेलू टेस्ट सीरीज खेलेगी। पहला टेस्ट मुकाबला 25 जनवरी से हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम उप्पल में खेला जाएगा। मगर इस सीरीज से पहले भारतीय टीम को एक बड़ा झटका लगा है। विराट कोहली शुरुआती दो मुकाबलों से बाहर हो गए हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई ने यह खुद जानकारी दी है। बीसीसीआई ने बताया कि कोहली ने निजी कारणों के चलते ब्रेक ले लिया है। हालांकि भारतीय बोर्ड ने अब तक कोहली के रिप्लेसमेंट का ऐलान नहीं किया है, मगर कोहली की जगह लेने के लिए पांच स्टार खिलाड़ी दावेदार नजर आ रहे हैं। बताते चलें कि मध्य प्रदेश के लिए खेलते हुए घरेलू क्रिकेट में धमाल मचाने वाले रजत पाटीदार भी कोहली की जगह ले सकते हैं। उन्होंने अब तक 55 फर्स्ट क्लास मैचों में पैंतालीस पॉइंट संतानवे की औसत से 4000 रन बनाए हैं। इस दौरान 12 शतक और 22 अर्धशतक बनाए हैं। पाटीदार भी भारतीय ए टीम का हिस्सा है। उन्होंने हाल ही में इंग्लैंड लॉयंस के खिलाफ एक सौ इक्यावन रनों की धांसू पारी खेली थी। उन्होंने यह रन जब बनाए हैं जब भारतीय टीम 50 रनों पर 6 विकेट गंवा चुकी थी। दूसरी बात करें तो 26 साल के स्टार बल्लेबाज सरफराज खान इस समय बेहतरीन फॉर्म में हैं। उन्होंने 2020 से ही घरेलू सीजन में लगातार धांसू प्रदर्शन किया है। मुंबई के लिए खेलते हुए उन्होंने 44 मैचों में अड़सठ पॉइंट बीस की औसत से सैंतीस सौ इक्यावन रन बनाए हैं। इस दौरान 13 शतक और 11 अर्धशतक लगाए हैं। सरफराज लगातार भारतीय ए टीम के हिस्सा रहे हैं। उन्होंने हाल ही में इंग्लैंड लॉयंस के खिलाफ 55 और छियानवे रनों की शानदार पारी खेली थी। बात करें सीनियर बल्लेबाज चेतेश्वर पुजारा भी भारतीय क्रिकेट टीम में वापसी का इंतजार कर रही हैं। कोहली के बाहर होने पर पुजारा को मौका दिया जा सकता है। पुजारा ने पिछला मैच जून 2023 में डब्ल्यूटीसी फाइनल में खेला था। उन्होंने हालिया रणजी ट्रॉफी में जुझारू पारी खेली। पुजारा ने अभी सौराष्ट्र के लिए तिरालीस, छियासठ, उनचास, तिरालीस और नाबाद दो सौ तिरालीस रन की पारियां खेली। ऐसे में पुजारा की दावेदारी भी मजबूत नजर आ रही है। अभिमन्यु ईश्वरन फर्स्ट क्लास मैच में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ियों में से एक हैं, जो बंगाल के लिए रन मशीन रहे हैं। उन्होंने 144 पारियों में 6314 रन बनाए हैं, जिसमें 21 शतक और 26 अर्धशतक शामिल हैं। उन्हें पहले बांग्लादेश के खिलाफ दो मैचों की टेस्ट सीरीज के लिए भी चुना गया था। अभिमन्यु नंबर 3 पर बैटिंग कर सकते हैं। वो भारतीय ए टीम का हिस्सा भी हैं। 26 साल के रिंकू सिंह ने भारतीय क्रिकेट टीम में सीमित ओवर्स फॉर्मेट में बतौर फिनिशर अपनी जगह लगभग पक्की कर चुके हैं। लेकिन रिंकू सिंह ने घरेलू क्रिकेट में लिमिटेड ओवर्स के अलावा फर्स्ट क्लास क्रिकेट में भी कमाल का प्रदर्शन किया है। उन्होंने कई बार मुश्किल हालात से टीम को बचाया है। अभी तक तिरालीस फर्स्ट क्लास मैच खेल चुके हैं और अभी तक अंठावन पॉइंट सैंतालीस की औसत से तीन हजार निन्यानवे रन बना चुके हैं। उनके नाम सात शतक और बीस अर्धशतक है। जिस तरीके से अब भारतीय क्रिकेट टीम को लगातार विराट कोहली के बाहर होने से एक बड़ा झटका लगा है, कहीं ना कहीं ये पांच खिलाड़ी जो हैं वो दावेदारी पेश कर सकते हैं। फिलहाल आप क्या चाहते हैं, भारतीय टीम में विराट कोहली की जगह किसको जगह मिलनी चाहिए, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9awaz के साथ।